हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि आप Samsung के मोबाइल में Dual Sim Setting कैसे कर सकते हो। जैसे कि आप अपनी सिम पे वोल्टी ई मोड चालू करना चाहते हो या कॉलिंग वगैरह देखना चाहते हो कि कौन सी सिम से लगे, या जो हमने या जो हम इंटरनेट यूज़ करते हैं वो कौन से सिम से यूज़ होए, तो आप इसकी सेटिंग कैसे कर सकते हो, आइए जानते हैं। सिंपल तरीका है। सबसे पहले आपको मेन्यू बार में जाना है। यहाँ पर तो मेन्यू बार में चले जाइए, यहाँ पे सेटिंग्स को ओपन कर लीजिए और आपके पास ये वाला पेज आएगा। यहाँ पे आपको मिलेगा कनेक्शन, तो कनेक्शन को देख लीजिए और ओपन कर लीजिए। यहाँ पे आपको मिलेगा एक ऑप्शन सबसे पहले मोबाइल नेटवर्क्स, आप इसे ढूंढ लीजिए। और यहाँ पे आप सबसे पहले वोल्टी सिलेक्ट कर सकते हो Sim 1 पे, Sim 2 पे। इसके अलावा आप एल टी ई और थ्री जी फोर जी भी यूज़ कर सकते हो। अब यहाँ पे कह रहा है use mobile data during call, तो यहाँ पे अगर आप चाहते हो कि कॉल करते करते भी आप नेट चला सको अपने Samsung के फ़ोन में, तो आप इसे चालू कर सकते हो, वरना बंद कर दीजिए। फिर यहाँ पे आपको नीचे मिलेगा सिम कार्ड मैनेजर, इसे यूज़ करें। यहाँ पे आप सिम को बंद और चालू कर सकते हो। अब यहाँ पे पूछ रहा है कॉल किस सिम से लगे, तो यहाँ पे हम चाहते हैं Sim 2 से कॉल लगे। यहाँ पे कह रहा है मैसेज कौन सी सिम से जाए, तो यहाँ पे हम Sim 2 कर देते हैं। अब यहाँ पे पूछ रहा है मोबाइल डाटा किससे चले, यानी नेट किससे चले, तो यहाँ पे हम Sim 1 को ही सिलेक्ट कर देते हैं। मोर सिम कार्ड सेटिंग में जाके आप इसे भी यूज़ कर सकते हैं। तो जो सिम नंबर 1 है, सिम कार्ड 1 पे आप नंबर डाल सकते हो, सिम कार्ड 2 पर भी, और ऐसा अपने हिसाब से सेटिंग कर सकते हो। बाकी आप अपने हिसाब से देख लीजिए। आप अपना सिम जो है जियो का पहले नंबर पर लगाएं और, और अदर सिम दूसरे नंबर पर लगाएं। शायद आपको समझ में आया होगा। इसके अलावा आप और भी सेटिंग्स कर सकते हो मोर कनेक्शन सेटिंग में जाके। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं किसी और नई वीडियो में।